Three one three one one nine seven.
इस वैक्सीन पर बहुत कुछ टिका है। क्या ये वैक्सीन कोरोना महामारी का खात्मा कर सकती है? ब्रिटेन में कई वॉलंटियर्स पर इसका परीक्षण किया जा चुका है, जिसमें न्यू कासल के ये स्वास्थ्यकर्मी भी हैं।
कोविड 19 क्या कर सकता है ये मैंने देखा है। इस बीमारी की गंभीरता हिला देने वाली है। इसी वजह से मैं ट्रायल का हिस्सा बनी, ताकि इस बीमारी के खात्मे में अपनी मदद दे सकूं।
Vaccines work by training
शरीर के इम्यून सिस्टम को इस तरह से तैयार करना कि वो दुश्मन को पहचाने और उसका खात्मा करे, यही वैक्सीन के काम करने का सिद्धांत है। ऑक्सफोर्ड में तैयार हो रही वैक्सीन वाई आकार के प्रोटीन के बनने की प्रक्रिया को प्रेरित करती है। इन्हें न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज कहा जाता है। कोरोना वायरस के हमले की सूरत में ये वायरस पर ही आक्रमण करके संक्रमण को रोक देते हैं। ये टी सेल्स के बनने की प्रक्रिया को भी प्रेरित करते हैं। अगर कोई कोशिका संक्रमित हो गई है तो ये उसे नष्ट कर देंगे।
any cells that have become infected.
पहले 1000 वॉलंटियर्स पर यह वैक्सीन सुरक्षित पाई और उनमें इम्यून रिस्पॉन्स भी पैदा हुआ। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के मुताबिक ये एक अहम कामयाबी है।
We're really pleased with the, the results.
हम नतीजों से बहुत उत्साहित हैं। न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज और टी सेल्स की सकारात्मक प्रतिक्रिया से हमें काफ़ी उम्मीदें हैं, क्योंकि ये सीधे सीधे वायरस से सुरक्षा देंगे। लेकिन अभी हमें और भी परीक्षणों की ज़रूरत है।
Trials to prove that that's the case in humans.
लेकिन अभी हमें नहीं पता कि असल में ये वैक्सीन कितना काम करेगी। क्या ये वाकई लोगों को कोरोना से सुरक्षित कर पाएगी? दक्षिण अफ्रीका और ब्राजील जैसे कोरोना हॉटस्पॉट में भी ट्रायल शुरू हो चुके हैं। हो सकता है कि वहां इन सारे सवालों के जवाब मिल जाएं।
Fit you both in at quarter to one. Perfect.
70 साल से ऊपर के ये बुजुर्ग वैक्सीन हासिल करने के लिए दस्तखत कर रहे हैं। कोविड 19 बुजुर्गों के लिए घातक है, क्योंकि उम्र के बढ़ने के साथ हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है। ऐसे में बुजुर्गों के लिए ये वैक्सीन कितनी असरदार साबित होगी, ये भी एक अहम सवाल है।
Yeah, no problem.
How do you feel?
I feel fine.
Good.